चलिए आज बनाते हैं Paneer bhurji, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। सबसे पहले गैस पर मैंने रखी है कढ़ाई और इसमें डाल दिया है मैंने तेल। तो चार से पाँच चम्मच के करीब मैंने तेल डाला है और इसमें डाल दिया है मैंने एक चम्मच साबुत जीरा। तो यहाँ पर सरसों तेल का यूज़ किया, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। जीरे के भुन जाने के बाद यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ, ग्रेट किया हुआ अदरक। आप चाहें तो बारीक कट करके डाल सकते हैं। साथ में मैंने छः से सात कलियाँ लहसुन की ली हैं, उसे भी मैंने बारीक कट करके ही लिया है। आप दोनों चीज़ों को मिला के चॉप कर सकते हैं। यहाँ पर हरी मिर्च है तो इसे भी मैंने बारीक ही कट किया है। तो हम भुजिया बना रहे हैं तो सभी चीज़ें थोड़ी बारीक ही हमें कट करके लेनी है। और इसके बाद थोड़ा सा हम भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पर ये दो बड़े प्याज मैंने लिए थे, वो इसमें डाल देते हैं और इसे भी हम थोड़ा सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। और ये रेसिपी इतनी आसान है कि अगर कोई पहली बार भी बना रहा है तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो Beginners के लिए भी रेसिपी बहुत ही हेल्पफुल होगी, तो आप ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पर प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट करने के लिए मैं ऐड कर रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक, जिससे कि प्याज बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। और इसके बाद बारीक कटा हुआ यहाँ पर डाल दिया है मैंने शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च यहाँ पर मैंने डाला है एक शिमला मिर्च बारीक कट करके, और इसे भी हम भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट इसे भूनेंगे और भूनने के बाद इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले। तो मसालों में यहाँ पर मैंने लिया है हल्दी, धनिया, साथ में यहाँ पर जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, काली, काली मिर्च का पाउडर, साथ में गरम मसाला और कसूरी मेथी। तो इस सारे मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा नहीं, आधा आधा चम्मच मैंने सभी चीज़ें ली हैं और इसे अच्छे से मिला देंगे। और मिलाने के बाद इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो सूखे मसाले सब्जियों के साथ अच्छे से भुन गए हैं। यहाँ पर मैंने ऐड किया है दो टमाटर और इसे भी मैंने बारीक कट किया है और इसे मिला देंगे। मिलाने के बाद इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि जो टमाटर है थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। यहाँ पर बहुत ही हल्का सा पानी डाला है, इसे कवर करके मैं पका लेती हूँ। तो यहाँ पर जो है टमाटर हमारे गल चुके हैं। तो थोड़ा सा स्पैचुला से इसे मैश करते हुए हम इसे और भी ज़्यादा सॉफ्ट कर लेंगे मसाले को। तो यहाँ पर जो ये मसाला है हमारा बिल्कुल तैयार हो गया। तो सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो चुकी हैं। इसके बाद यहाँ पर ऐड करेंगे paneer. तो ग्रेट किया हुआ paneer या फिर आप इसे हाथों से भी मैश कर सकते हैं, वो paneer यहाँ पर मैंने डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो 200 ग्राम के करीब यहाँ पर paneer लिया था और इसे जब तक मिलाएंगे जब तक कि अच्छे से ड्राई नहीं हो जाता। यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है हरा धनिया और इसे हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे आपको जितना ड्राई रखना है उतना ही आप इसे भूनें। तो चार से पाँच मिनट में इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। आप चाहें तो थोड़ा इसे गीला भी रख सकते हैं, चाहे थोड़ा इसे ड्राई रख सकते हैं। और इस तरीके से जो आपकी Paneer bhurji है तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा गीला रख रही हूँ, आप चाहें तो इसे बिल्कुल ड्राई रख सकते हैं। अगर आप इसे ड्राई रखते हैं तो आप इसे सैंडविच में भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें Paneer bhurji को आराम से ब्रेड पे लगाइए और सैंडविच की तरह भी इंजॉय कर सकते हैं। रोटी पराठे किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने में पाँच से छः मिनट लगे हैं, मुझे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा इसे बनाने में और इतना ज़्यादा टेस्टी बना है। आप ज़रूर ट्राई करें मेरे इस तरीके से Paneer bhurji की recipe. साथ ही साथ ये रेसिपी फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें, कमेंट करके शेयर करें रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में।